How to fix Realme and Oppo Jio video call problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो अगर दोस्तों आपको जियो वीडियो कॉलिंग प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है, जियो से आप वीडियो कॉल करना चाहते हैं लेकिन प्रॉब्लम कर रहा है, तो कैसे आप उसको फिक्स कर सकते हैं, आज की इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन देने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। वीडियो देखने के बाद ही आपको पता चलेगा कि आपको जो है कैसे वीडियो कॉल प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व करना है, ठीक है। और वीडियो कॉल के रिलेटेड मैं आपको कुछ टिप्स देने वाला हूँ, तो उसको आप जान के ही जाइए इस वीडियो के थ्रू, ठीक है। तो चलिए वीडियो को देर ना करते हुए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर हमें आ, करना क्या है, सेटिंग पर जाना है एंड then एक बार एयरप्लेन मोड को इनेबल कर देना है। एयरप्लेन मोड इनेबल करने के बाद करीब आपको वेट करना है आ, दो मिनट, ठीक है, दो मिनट के आसपास। उसके बाद ऑफ कर दीजिए। तो जब एयरप्लेन मोड ऑफ हो जाएगा आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा नेटवर्क वगैरह रिफ्रेश हो चुका है, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, आपको नीचे की तरफ आना है। नीचे में आपको मिलेगा ऐप मैनेजमेंट, ऐप लिस्ट, उसमें जाना है। सबसे पहले आपको मिलेगा कैमरा ऑप्शन। कैमरा पर क्लिक करें, फोर्स स्टॉप कर दीजिए और स्टोरेज यूज़ पर जाके उसका डेटा को क्लियर कीजिए। और इसका जो परमिशन है सारे आपका अलाउ होना चाहिए, ठीक है। सारे परमिशंस अलाउ करने के बाद आपको और नीचे आना है। नीचे दोस्तों आपको मिलेगा गूगल डुओ, ठीक है। आपके जो फ़ोन है उसमें गूगल डुओ सपोर्ट करते हैं, तो यहाँ पर आपको कोई भी डिफ़ॉल्ट सेटिंग वगैरह नहीं मिलेगा, ठीक है। आपको ऐप के थ्रू ही यूज़ करना है वीडियो कॉलिंग, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर गूगल डुओ जो है गूगल के तरफ से, ठीक है, गूगल एलएलसी के तरफ से आपको दिया जाते हैं, तो आपको वही यूज़ करना होगा। तो उसके लिए उस ऐप को भी फिक्स करना ज़रूरी है। तो फोर्स स्टॉप करते हुए इसको फोर्स स्टॉप करें एंड आपको जाना है स्टोरेज यूजेस पर, क्लियर डेटा करके इसका डेटा को भी क्लियर करना है। और साथ ही साथ आप परमिशन पर जाके सारे परमिशंस इसका अलाउ करें। तो यहाँ पर सारे परमिशंस आपका जो है अलाउड सेक्शन पे होना चाहिए। और उसके बाद दोस्तों आपका जो ये ऐप है गूगल डुओ, वो आप प्ले स्टोर में जाके अपडेट कर लीजिए, ठीक है। तो ये कर लीजिए और उसके बाद आपको नीचे की तरफ और जाना है और आपको मिलेगा फ़ोन सर्विस, तो यहाँ पे है, तो उसमें भी जाके आपको सेम प्रोसेस करना है, force stop, storage uses, clear data, okay. Now आपको बैक करना है और इसका परमिशंस अलाउ करना है, सारे परमिशंस अलाउड सेक्शन पे होना चाहिए। और लास्ट में आपको करना है डिवाइस को रिस्टार्ट। उसके बाद आप वीडियो कॉल करने की कोशिश करें, ठीक है।
वीडियो कॉल आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों वीडियो कॉलिंग, ठीक है। तो वीडियो पर क्लिक करें, वीडियो कॉल कनेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर अगर वीडियो कॉल कनेक्ट ना हो, ठीक है, तो उनको आप वीडियो कॉल नहीं कर सकते, क्योंकि अगर वो बंदे यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है, गूगल डियो, तो आप कनेक्ट नहीं कर पाओगे। तो दोनों ही गूगल डियो यूज़ करना चाहिए, तब जाके वीडियो कॉल कनेक्ट होगा और गूगल डियो से आप बातचीत कर सकते हैं, ठीक है। अगर दोनों व्हाट्सएप यूज़ करते करते हैं तो व्हाट्सएप वीडियो कॉल आप कर सकते हैं। सिग्नल है तो सिग्नल से भी कर सकते हैं, Facebook मैसेंजर से भी कर सकते हैं। तो ऑप्शंस आपके पास बहुत सारे हैं। तो इस तरीके से फिक्स्ड होगा आपका video calling problem. By any chance अगर आपका मोबाइल पे वीडियो कॉलिंग सपोर्ट नहीं कर रहा है, ठीक है, अगर वीडियो कॉलिंग सपोर्ट नहीं कर रहा है तो आपको सॉफ्टवेयर अपडेट पर जाना है और सॉफ्टवेयर को अपडेट कर देना है। जैसे ही सॉफ्टवेयर को अपडेट करेगा आपका प्रॉब्लम फिक्स्ड हो जाएगा। सॉफ्टवेयर अपडेट करने से इस तरह का जो प्रॉब्लम्स रहते हैं वो बिल्कुल फिक्स्ड हो जाते हैं। तो आप भी इसी सॉल्यूशन को फॉलो करें। आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.